angel One एप्लीकेशन में आप भी आपका पहला शेयर अगर खरीदना चाहते हो या इन्वेस्टिंग जर्नी आपकी शुरू करना चाहते हो तो क्या प्रोसेस इन्वॉल्व होती है कोई भी शेयर परचेस करने में या बाय करने में, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो एंड तक वीडियो ज़रूर देखना, किन किन बातों का हमें ध्यान रखना है और कौन सी कौन सी बातें हमें अवॉइड करनी है, सारे बातों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जैसे मैं आपको बता दूँ तो पोर्टफोलियो सेक्शन में आप देख सकते हो, तो ये मेरा भी नया ही अकाउंट है। अगर मैंने सिर्फ एग्जांपल के लिए यहाँ पर दो तीन शेयर लेके रखे हैं, तो आप ये ऑल वाले सेक्शन में है तो जितनी भी होल्डिंग्स आपके पास होगी एंजल वन में वो सारे आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। अगर आप इक्विटी वाले सेक्शन में आ जाओगे तो आपके पास जितने भी शेयर या stocks है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर येस बैंक का शेयर लेके रखा है ताकि मैं आपको यहाँ पर दिखा सकूँ और चीज़ें एक्सप्लेन कर सकूँ। तो इसमें हम फिर से आएंगे, पहले हम देख लेते हैं कि शेयर बाय कैसे करना है। अब शेयर बाय करने के पहले आपको जो है वो फंड्स की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि आपके एंजल वन के अकाउंट्स में आपको फंड्स ऐड करने पड़ेंगे। फंड्स कहाँ से ऐड करने हैं, ये अकाउंट वाले सेक्शन में आपको आ जाना है और आपको ऐड फंड्स का बटन मिल जाएगा। इसका ये सेम प्रोसेस का मैंने फंड्स कैसे ऐड करने हैं इस पर एक डिटेल वीडियो बना के रखा है, जहाँ पर मैंने आपको फंड्स कैसे ऐड करने हैं, क्या-क्या मेथड्स आप यूज़ कर सकते हो, सारी चीज़ें मैंने समझाई है। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, आप चाहो तो चेक कर सकते हो। तो चलिए फिर से चलते हैं हमारे होम वाले सेक्शन पे और देख लेते हैं शेयर बाय कैसे करना है। अब जो भी शेयर आपको बाय करना है उसका नाम आपको सिंपली जो है वो यहाँ पर आके जो एक सर्च का ऑप्शन आपको मिलेगा राइट साइड में, उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर टाइप करना है। जैसे मैं अभी एन एच पी सी का एग्जाम्पल ले लेता हूँ। तो ये जो शेयर है ये मैं सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ दोस्तों, ये कोई भी इन्वेस्टिंग या बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है। तो एन एच पी सी में आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, एक होगा एन एस ई वाला, एक होगा बी एस ई वाला। तो आप दोनों में से कोई भी चूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ डिफरेंस नहीं पड़ता है। एन एस ई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज होता है, बी एस ई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज होता है। तो दोनों में से किस में भी आप शेयर खरीद सकते हो, दोनों में भी आप खरीदोगे तो कोई भी प्रॉब्लम ऐसी आपको नहीं आएगी। मैं एन एस ई सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो स्टार प्लस नाम का एक बटन मिलेगा, तो ये जो बटन है वो यूज़ करके आप वॉच लिस्ट में भी इसे ऐड कर सकते हो। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर करंट मार्केट प्राइस यानी कि मार्केट में इसका भाव क्या चल रहा है वो देखने के लिए मिल जाएगा। ओपन, हाई, लो, क्लोज, ये सारी बात आप यहाँ पर देख सकते हो। इसी के साथ साथ मार्केट डेप्थ यानी कि बिडिंग प्राइस क्या चल रही है, सेलिंग प्राइस के ये जो ऑर्डर्स है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। अगर आपको इस स्टॉक का चार्ट ओपन करना है तो आप चार्ट वाले बटन पर क्लिक कर दो तो आपके सामने यहाँ पर चार्ट भी ओपन हो जाएगा। इसे मैं क्लोज कर देता हूँ, बैक करेंगे। स्टॉक डिटेल्स पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो सारे जो फंडामेंटल बातें होती है, जैसे कि मार्केट कैप वगैरह कितना है, पिछले इसके सेक्टर ने कितना रिटर्न दिया है, मार्केट रिटर्न्स कितने हैं, मार्केट कैप आप यहाँ पर चेक कर सकते हो।
और नीचे अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो इसके कोई इवेंट्स वगैरह जो है, कौन से कौन से म्यूचुअल फंड में इसमें इन्वेस्ट किया है, ये सारी ऐसी डिटेल जो बातें हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। अब ये चेक करने के बाद बाय कैसे करना है, तो आपको दो बटन नीचे देखने के लिए मिल जाएंगे, एक होगा बाय का, एक होगा सेल का। अभी हम जो है वो सेल के तरफ नहीं जाने वाले, क्यों? क्योंकि हमें लॉन्ग टर्म में शेयर खरीदना है, तो इसलिए हम बाय पर क्लिक करेंगे। बाय पर क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ आपको दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे एक्चुअली। एक होगा डिलीवरी का, एक होगा इंट्राडे का और एक होगा पे लेटर का। <clears throat> ये दोनों ऑप्शन के बारे में हम दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। इंट्राडे पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है, आप चाहो तो वहाँ पर चेक भी कर सकते हो। ऊपर फिर से हमें एनएसई और बीएसई दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। आप यहाँ से चाहो तो टॉगल भी कर सकते हो, जैसे मैंने बीएसई अगर सेलेक्ट कर दिया तो ये बीएसई में परचेस हो जाएगा, एनएसई में कर दिया तो एनएसई में हो जाएगा। पर आप प्राइस में देख लो, इतना खास कुछ ऐसे डिफरेंस आता नहीं है। तो जब कभी भी आप जो है वो लॉन्ग टर्म में शेयर बाय करना चाहते हो तो आपको ये डिलीवरी वाला ऑप्शन ही चूज़ करना है, इंट्राडे और पे लेटर नहीं चूज़ करना है। तो नंबर ऑफ़ शेयर्स अगर हम यहाँ पर पुट कर दे, जैसे मैं एग्जांपल के लिए एक कर देता हूँ, आप जितनी मर्जी चाहे क्वांटिटी यहाँ पर डाल सकते हो आपके हिसाब से। इसके बाद हमें प्राइस का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर मार्केट पर ये ऑर्डर सेट है, इसलिए जो भी प्राइस मार्केट पर यहाँ चल रहा होगा हमारी ऑर्डर मैच हो जाएगी और हमें इस मार्केट प्राइस के पाँच पैसे या पाँच दस पैसे ऊपर नीचे ये शेयर एलोकेट हो जाएगा। पर अगर आपको किसी स्पेसिफिक प्राइस पे ये शेयर बाय करना है तो हमें ये लिमिट वाला ऑप्शन चूज़ करना पड़ेगा। जैसे मैं अगर लिमिट पे जैसे ही चूज़ करता हूँ, ये वाला ऑप्शन हमें एनेबल हो जाता है। और अगर आप चाहते हो कि 94.15 पे नहीं, मैं 92 पर जब ये शेयर आएगा तब बाय करना चाहता हूँ, तो 92 आप यहाँ पर प्राइस सेट कर सकते हो और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर प्लेस बाय ऑर्डर पे क्लिक करना है। पर प्लेस बाय ऑर्डर पे क्लिक करने से पहले लेफ्ट में आपको मार्जिन कितनी लगेगी, यानी कि ये शेयर अगर आप बाय कर रहे हो तो कितने पैसे आपको लगने वाले हैं वो आप चेक कर सकते हो। एक चार्जेस का अलग बटन देखने के लिए मिल जाएगा, उस पर अगर आप क्लिक कर दोगे तो आपको उसके साथ साथ कितने चार्जेस लगने वाले हैं स्टॉक के प्राइस के अलावा और चार्जेस कितने लगने वाले हैं वो आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हो। राइट में आपको आपका अवेलेबल बैलेंस देखने के लिए मिल जाएगा, तो उस हिसाब से आप आपकी क्वांटिटी भी डिसाइड कर सकते हो। तो चलिए ये सब चीज़ें हमने सेलेक्ट कर ली। अब प्लेस बाय ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे तो ये जो है हमें ऑर्डर्स वाले सेक्शन में लेकर आ गया है। क्यों? क्योंकि ये जो हमने ऑर्डर लगाया था बाय ऑर्डर डिलीवरी में लगाया था, पर ये जो ऑर्डर है वो 92 पे लिमिट पर हमने सेट करके रखा है और प्राइस अभी चल रहा है लगभग 94 रुपीज़ का। तो ये जो ऑर्डर है वो जब तक ये 92 वाला प्राइस आ नहीं जाता तब तक एग्जीक्यूट नहीं होगा, पेंडिंग वाले सेक्शन में ही पड़ा रहेगा। और अगर आज पूरे दिन में मार्केट बंद होने से पहले 92 प्राइस अगर नहीं आती तो ये ऑर्डर हमारा ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। और 92 प्राइस अगर आ जाती है तो ये जो ऑर्डर है हमारा एग्जीक्यूटेड वाले सेक्शन में चले जाएगा और आपका जो है एक शेयर बाय हो जाएगा, वो भी 92 के प्राइस पर।
तो ये आज होगा या नहीं ये तो हम नहीं कह सकते, मार्केट प्राइस पर ही मैं आपको शेयर बाय करके बता देता हूँ। तो आपको जो है ये ऑर्डर वाले सेक्शन में ही यहाँ पे एक कन्वर्ट टू मार्केट का बटन देखने के लिए मिल जाएगा, उस पर आपको सिंपली एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपको पूछेगा कि आपको ये जो है वो मार्केट प्राइस पे सेट करना है, हमें कंफर्म बटन दबा देना है। तो आप देख सकते हो एग्जीक्यूटेड वाले सेक्शन में अगर मैं जाऊँ तो ये वाला ऑर्डर हमारा यहाँ पर आ गया है। अब पोजीशंस चेक करनी है या शेयर हमने जो बाय किया है वो कहाँ गया है, तो पोजीशंस वाले सेक्शन में हम आ जाएंगे। तो दोस्तों जिस भी दिन आप कोई भी शेयर बाय करोगे उस पर्टिकुलर दिन के लिए वो जो शेयर है आपका पोजीशंस वाले सेक्शन में भी बताएगा। तो इससे इसका आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है। आपको ये एग्जिट ऑल वाले बटन पे या एग्जिट एट मार्केट वाले बटन पे बिल्कुल भी क्लिक नहीं करना है। अगर आप इन दोनों में से किस पर किस पर भी अगर क्लिक कर देते हो तो आपका ये जो शेयर है वो पोजीशन आपकी क्लोज हो जाएगी और ये जो शेयर आपने बाय किया था वो सेल भी हो जाएगा और आपको कोई भी शेयर यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो पोजीशन वाले सेक्शन को आपको इग्नोर करना है और आपको आ जाना है इस पोर्टफोलियो वाले सेक्शन पे। पोर्टफोलियो वाले सेक्शन पे आने के बाद आप देख सकते हो पहले मेरे पास सिर्फ येस बैंक का शेयर था और आपके सामने मैंने एक शेयर बाय किया है एनएचपीसी का। तो ये हमारे पोर्टफोलियो वाले सेक्शन में अभी आ गया है। आप राइट साइड में इधर प्रॉफिट और लॉस देख सकते हो, नीचे उसकी करंट मार्केट प्राइस देख सकते हो, आज के दिन में कितना लॉस हुआ है टोटल पोर्टफोलियो में वो आप यहाँ से भी एनालाइज कर सकते हो और ऊपर आपको ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस जो भी आपका चल रहा है ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो दोस्तों इतना सिंपल प्रोसेस इन्वॉल्व होता है कोई भी शेयर एंजल वन एप्लीकेशन में लॉन्ग टर्म में बाय करने का। अगर आपको कोई भी डाउट हो दोस्तों तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे ज़रूर पूछ सकते हो। कैसा लगा वीडियो, पसंद आया तो ज़रूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तीनों चीज़ें कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।